हेलो फ्रेंट्स आज की रेसिपी स्पेशल उन लोगों के लिए हैं जो ये कहते हैं कि हल्दी खाना टेस्टी नहीं हो सकता तो आईए बनाते हैं चना चाट जो की हल्दी भी है और बहुत ही टेस्टी भी ये मैंने दो कब बॉयल चनिल ये हैं जिने मैंने सिरफ नमक डालके बॉयल कर लिया था ये दिखिए ये बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं अब एक बाउल में मैं लूँगी वन टीस्पून कश्मीरी रेट चेली बाउडर वन टीस्पून धनिया पाउडर वन टीस्पून जीरा पाउडर वन टीस्पून सॉल्ट वन एंड हाफ टीस्पून अ एड़ करेंगे 1 टी स्पून जीरा, 1 टी स्पून चॉप्ट जिंजर, एक मिनट के लिए इनको फ्राइ कर लेंगे, फिर हम हमारा लिकोर वाला मसाला डाल देंगे, उसी भावल में थोड़ा सा पानी डालके वो भी आड़ कर देंगे, और अब लोग फ्लेम पे दो मिनट के ल तक अच्छे से पकाएंगे, इससे क्या है कि मसाला चनों के उपर बहुत ही अच्छे से कोट हो जाएगा, यह देखे, यह ड्राइ हो चुके है, अब इन एक बावल में निकाल देंगे, और इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, लगबग एगंटे बाद जब यह चनों ठंडे हो जाएंगे, हम इसमें याड़ करेंगे, वन चॉप अनियन, वन चॉप किया हुए टेमेटो, हाफ चॉप किया हुए कुकिम्बर, वन बॉयल करके चॉप किया हुए पोटेटो, हाफ कप चॉप कॉरियंडर लीव्स, वन चॉप ग्रीन चिली और जूस ओफ लेमन, हाफ टीस्पून ब्लैक सॉट एड़ कर रहे हुए, वन टीस्पून आमचूर पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी रेड चिली पाउडर, और हाफ का पॉमिगनेट के दाने, अब इन सब चीजों को मिक अगर रेड़ी है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें